नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पटाखों का बिज़नेस अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप पटाखों का बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं तो इसमें कितना investment करना पड़ेगा, profit कितना होगा, लोकेशन कैसा होना चाहिए इस business के लिए, लाइसेंस क्या-क्या ज़रूरी होता है इस business के लिए, कितनी जगह चाहिए होती है, साथ ही कितने प्रकार से आप इस business को कर सकते हैं, सारा कुछ हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि हम इस business को कितने तरीके से कर सकते हैं। तो हम इस business को तीन तरीके से कर सकते हैं। एक, इसकी जो है फैक्ट्री लगा के मैन्युफैक्चरर बन के, दूसरा जो है वो है होलसेलर बन के, और तीसरा है रिटेलर बन के। तो दोस्तों, अगर बात लोकेशन की करें तो लोकेशन कैसा होना चाहिए, तो लोकेशन भीड़ भाड़ वाला होना चाहिए, लोगों की जो है भारी मात्रा में आना जाना होता रहा हो, ऐसा जगह होना चाहिए जहाँ पे लोग जो हैं बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आते जाते हैं रहते हों। इससे फ़ायदा ये होता है कि जितने ज़्यादा लोग उस एरिया से गुज़रेंगे, उस जगह से पास होंगे, उनकी नज़र आपके दुकान पे पड़ेगी और उनको पता रहेगा कि इस जगह पे जो है इस चीज़ का business, इस चीज़ का शॉप है, और जब ज़रूरत महसूस हो तो वो लोग फिर वहाँ पे आते हैं और इससे business का ग्रो करने का जो चांस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ता है। स्पेशली अगर मैं बात करूँ कि इस तरह के business को कहाँ पे, किस तरह के लोकेशन पे करना चाहिए, तो मैं आपको बताऊँ कि मेन मार्केट या शहर के कोई भी ऐसा मार्केट जहाँ पे बहुत ज़्यादा तादाद में लोगों का आना जाना होता है, भीड़ भाड़ होता है, भीड़ भाड़ रहता है, तो इस तरह का market area specially main market हो या सेकेंडरी मार्केट हो, वो मैटर नहीं करता है। कहने का मतलब है कि मार्केट होना बहुत ज़रूरी है ऐसे बिजनेसेस के लिए, ताकि लोगों की नज़र जो है वो आपके शॉप पे पड़े, आपके दुकान पे पड़े। अब बात करते हैं कि कितना स्पेस होना चाहिए। तो स्पेस देखिए, चाहे आप चाहें तो बड़ा भी ले सकते हैं वैसे, लेकिन कम से कम की अगर देखें तो कम से कम 200 स्क्वायर फुट का जो स्पेस है वो आपका शॉप का होना ही चाहिए, ताकि आप अच्छे से जो है business की शुरुआत कर सकें। अगर बात करें कि लाइसेंस इस business में क्या-क्या लगता है, तो देखिए लाइसेंस जो है वो दो तरह से मिलता है, एक टेम्पोररी business के लिए और एक परमानेंट business के लिए। अब आप पूछेंगे, कईयों को शायद पता ना हो कि टेम्पोररी business परमानेंट business इसमें क्या होता है। तो टेम्पोररी business दोस्तों वो है जो आप नवरात्रि से दिवाली के टाइम जो 15-20 दिन का जो समय होता है, उस दौरान जो सिर्फ ओपन करते हैं, स्टार्ट करते हैं बेचने के लिए पटाखे, और उसके बाद बाकी साल नहीं बेचते हैं, वो टेम्परेरी हो गया। और जो बारह महीने का एक शॉप लेके बाकायदा शुरू करके बैठे रहते हैं business के लिए, वो हो गया परमानेंट, जो बारह महीने चलता है एक दुकान के माध्यम से। तो ये टेम्पररी और परमानेंट हो गया। तो इसके हिसाब से आपको मिलता है। अब टेम्पररी के लिए अगर अप्लाई किया जाता है तो कम से कम 600 किलो पटाखे बेचने की अनुमति दी जाती है और उसके हिसाब से जो लाइसेंस बनता है वो बनाया जाता है। परमानेंट के हिसाब से आप अनलिमिटेड बेच सकते हैं और ये दोनों ही लाइसेंस जो है ये पुलिस डिपार्टमेंट आपको देता है बना के।
साथ ही आपको ये भी बता दूँ कि अगर आप परमानेंट मतलब लाइसेंस बनवा रहे हैं या टेम्पोरेरी टेम्पोरेरी बना रहे हैं तो आपको जीएसटी वगैरह नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप परमानेंट लाइसेंस ले रहे हैं तो आपको साथ में जीएसटी नंबर भी होना चाहिए, ट्रेड लाइसेंस वगैरह और भी बहुत सारा तरीका है जो जो सारा कुछ आपको ये सब लगेगा। अब बात करते हैं कि लोकेशन हो गया, स्पेस कितना चाहिए वो हो गया, लाइसेंस क्या लगता है वो बता दिया गया, कितने तरीके से आप कर सकते हैं वो बता दिया। अब बात करते हैं कि भाई अगर आप इसमें आना चाहते हैं तो आपको इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा। तो जैसा मैंने आपको पहले पहले ही बता दिया था कि तीन तरीके से आप कर सकते हैं और तीनों का अपना अलग-अलग इन्वेस्टमेंट होता है। अगर आप फैक्ट्री लगाना चाहते हैं, मैन्युफैक्चरर बनना चाहते हैं पटाखों का जो, तो उसमें खर्चा बहुत ज़्यादा होगा, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस लगेगा, लेबर लगेगा, मशीनरीज लगेंगे, उसमें बहुत ज़्यादा जो है आपका खर्चा इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा मात्रा में होगा। वहीं पे अगर आप होलसेलर के तौर पे आप स्टार्ट करना चाहते हैं बिज़नेस को, तो आपको मैं बताऊं कि कम से कम अगर आप होलसेलर के तौर पे कम से कम लेके भी उतरना चाहते हैं तो भी आप नहीं भी तो दो से तीन लाख रुपए आपको लेके उतरना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपको शॉप, गोदाम, वर्कर बहुत ज़्यादा नहीं भी तो एक बेसिक तादाद में, बेसिक मात्रा में आपको माल स्टॉक करना होगा। तो इस तरह की चीज़ें सब जोड़ जाड़ कर अगर देखें तो आपको कम से कम दो से तीन लाख का खर्चा तो पड़ ही जाएगा। अगर आप शॉप या गोदाम आपका अपना है तो फिर आपका कुछ पैसा बचेगा, और अगर आपको रेंट पे लेना है तो फिर जैसे मैंने कहा तो सारा कुछ खर्चा मिला के आप जोड़ के देख सकते हैं। तो उस हिसाब से कम से कम में, कम से कम में मैं बोला, ज़्यादा से ज़्यादा तो आप कर ही सकते हैं, लेकिन कम से कम में दो से तीन लाख लेके आप एज ए होलसेलर इन्वेस्टमेंट करके शुरू कर सकते हैं। बात करें अगर रिटेलर की, तीसरा तरीका, तो उसमें कितना इन्वेस्टमेंट होगा, तो उसमें देखिए, उसमें भी आपको एक शॉप तो लगेगा ही अगर आप शॉप के ज़रिए करना चाहते हैं, या फिर बहुत सारे लोग जो हैं वो कई दूसरे तरीके से करते हैं। कई लोग जो हैं वो एक जगह पे टेंट वगैरह लगा के, टेबल वगैरह लगा के वहाँ पे वो पटाखों का पूरा का पूरा जो है स्टॉक बिछा देते हैं और वहाँ से बेचते हैं। कई लोग होते हैं शॉप किराए पे लेके बेचते हैं, कई तरह की से इसे करते हैं। कई लोगों के पास शॉप नहीं है तो वो लोग एक ठेला वगैरह ले लेते हैं, उसमें सारा माल जो है सजा देते हैं और उसके ज़रिए बेचते हैं। बेचने का रिटेल में कई तरीका है, अब वो आपके ऊपर है कि आप किस तरीके से बेचना चाहते हैं। तो जहाँ तक इसमें अगर खर्चे की बात करूँ तो इसमें लो मार्जिन में ही आप स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप शॉप लेके स्टार्ट करना चाहते हैं, शॉप अपना है तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको किराए पे लेना होगा तो उसका खर्चा पड़ेगा। माल जो है वो आप अपना पंद्रह, बीस, पच्चीस जितने का, जितने हज़ार का भी आप जो है माल लेके उतरना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। तो नहीं भी तो मैं कम मार्जिन में बोलूँ तो तीस हज़ार से पचास हज़ार, साठ हज़ार तक में आप जो है इजीली आप रिटेल का बिज़नेस पटाखों का शुरू कर सकते हैं। तो इतना ही आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन इतना में आप अच्छे से शुरुआत कर सकते हैं, इतना इन्वेस्ट आपको करना पड़ेगा। तो ये तीन तरीके का मैंने बताया। अब बात करते हैं कि माल कौन सा कैसे मंगाएगा। अगर आप फैक्ट्री शुरू कर रहे हैं तो फिर आपको फिर ज़्यादा टेंशन ही नहीं है, लेकिन अगर आप मतलब होलसेलर हैं, फैक्ट्री वालों की बात छोड़ देते हैं। होलसेलर अगर शुरुआत करना चाह रहा है कोई कि होलसेलर बनेगा पटाखों का और वो कहाँ से माल लगा मंगवाएगा, तो फिर उसकी बात अगर करें तो वो फैक्ट्री से कांटेक्ट करेगा। अब इंडिया में हर स्टेट में आपको जो है देखने को मिल जाएगा पटाखों का बहुत सारा जो मैन्युफैक्चरर है, फैक्ट्री है, वो बहुत सारे हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आप जो है नेट ऑन कीजिए, वहाँ पे इंडिया मार्ट पे जाइए, वहाँ पे आप जस्ट डायल पे जाइए, इनके ज़रिए जो है आपको बहुत सारा मैन्युफैक्चरर मिल जाएगा जो पटाखों का मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और उनकी उनसे कांटेक्ट करके आप जो है अपने बजट के हिसाब से आप माल मंगा सकते हैं एज ए होलसेलर। और जहाँ तक बात रिटेलर की करें तो वो कहाँ से माल लेगा, तो वो तो अपने एरिया के जो होलसेलर होते हैं पटाखों का उसके पास ही जाएगा और अपने बजट के हिसाब से वो माल ले सकता है और फिर बिज़नेस की शुरुआत कर सकता है। तो माल कहाँ से उठाना है ये भी ज़्यादा झंझट वाला काम नहीं है। बस यही है कि अगर होलसेलर आप बनना चाह रहे हैं तो आपको उन तमाम फैक्ट्रीज से कांटेक्ट करना पड़ता है और उसके बाद फिर आप जो है वहाँ से माल मंगा के शुरुआत कर सकते हैं। और रिटेलर को उतना भी प्रॉब्लम नहीं है, रिटेलर बस एक कांटेक्ट करेगा, ढूंढेगा होलसेलर अपने एरिया में, अपने शहर में, और वहाँ पे जाएगा, माल उठाएगा और बिज़नेस की शुरुआत कर देगा। तो इस तरह से जो है आप माल कहाँ से लेना है, कैसे करना है, ये भी बता दिया। अब बात करते हैं कि इसमें प्रॉफिट मार्जिन आपको कितना देखने को मिलेगा। तो देखिए, फैक्ट्री वालों का जो मैन्युफैक्चरर होता है उनका प्रॉफिट मार्जिन अलग होता है, जो होलसेलर होते हैं उनका प्रॉफिट मार्जिन अलग होता है, और जो रिटेलर होते हैं उनका प्रॉफिट मार्जिन अलग होता है। फैक्ट्री वालों का तो लाखों में जाता है, होलसेलर का भी लाखों में जाता है। सेल के ऊपर डिपेंड करता है। अब नए नए आप शुरू कर रहे हैं, इस वक्त आपके एज ए होलसेलर हो या एज ए रिटेलर हो, आपको कोई उतना नहीं जानता है तो आपको थोड़ा सा टाइम लगता है बिज़नेस को जमाने में। तो धीरे धीरे जैसा बिज़नेस जमेगा, जैसा सेल बढ़ेगा, उस ऐसा आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। लेकिन अगर फिर भी एक आंकड़ा मान के चलते हैं तो भी आप लाख दो लाख रुपया स्टार्टिंग में होलसेलर से, होलसेलर के रूप में आप कमा सकते हैं। और साथ ही रिटेलर की अगर बात करें तो नहीं भी तो आप तीस चालीस हज़ार रुपया स्टार्टिंग में कमा सकते हैं, क्योंकि आज के दौर में ऐसा नहीं है कि सिर्फ नवरात्रि और दिवाली में लोग पटाखे फोड़ते हैं और तब खरीदते हैं। साल भर किसी न किसी बहाने, किसी न किसी ओकेजन के बहाने लोग जो है पटाखे फोड़ना पसंद करते हैं और फोड़ते हैं, जैसे शादी ब्याह, जन्मदिन, त्यौहार, साथ ही कोई अगर पॉलिटिकल पार्टी जीत गई तो उसकी खुशी मनाने के लिए किसी न किसी कारण से, किसी न किसी तरीके से, बहाने से लोग जो है पटाखे आजकल जो है वो बारह महीने बिकते हैं और लोग फोड़ते हैं, खरीदते हैं, तो इनकम आपका जो है वो होता रहेगा। तो इसमें आपको सोचने वाली बात है ही नहीं। तो प्रॉफिट मार्जिन जो है इसमें आपको अच्छा खासा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये रहा पटाखों का बिज़नेस का एक छोटा सा विवरण, छोटा सा जानकारी, जो आप अगर स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या चीज़ें लगेंगी, कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में मैंने आपको एक छोटा सा आइडिया दिया। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन, ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, और अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि मैं इस तरह के वीडियोस, इस तरह के इन्फॉर्मेशन आप सभी लोगों के लिए लाता रहता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।